मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा गया होगा। मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल examrays. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पे अपन डिस्कस करने वाले हैं HWB में कंडक्ट कराए जाने वाले एग्जाम प्लांट ऑपरेटर के स्किल टेस्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोग के बार बार कमेंट्स आते हैं कि स्टेज टू यानी कि स्टेज टू क्लियर करने के बाद स्टेज थ्री यानी कि स्किल टेस्ट पे क्या क्या होता है। तो मैं इस वीडियो पे स्किल टेस्ट के बारे में कंप्लीट डिस्कशन करने वाला हूँ। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरे देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं ना तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ ना तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। ठीक है दोस्तों, तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है। दोस्तों, आप सभी लोग के मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि स्टेज टू का रिजल्ट कब तक आएगा। आपने देखा होगा कि स्टेज वन का रिजल्ट तुरंत आ जाता है, लेकिन स्टेज टू का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, स्टेज टू का रिजल्ट जो है तो आपका एक हफ्ते के अंदर तक आ जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे मैं एक्सपेक्टेड डेट बता रहा हूँ, इससे रिजल्ट जल्दी भी आ सकता है और थोड़ा सा लेट भी आ सकता है। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों ने एडवांस टेस्ट का एग्जाम दिया है तो आपको पता ही होगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। यदि आपके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं ना तो आप स्किल टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं स्किल टेस्ट के बारे में कंप्लीट डिस्कशन करने वाला हूँ, लेकिन मैं इसके पहले आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो आप सभी लोग ध्यान से सुनिए। दोस्तों, मैं बात करता हूँ बी ए आर सी की, यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। यहाँ पे प्लांट ऑपरेटर एग्जाम हुआ था दो हज़ार अठारह में। और हम बात करते हैं एन पी सी आई एल। आप सभी लोग को पता होगा कि बी ए आर सी और एन पी सी आई एल ये दोनों जो है तो डी ए ई के एक अभिन्न अंग है, ठीक है ना। इसका एग्जाम कब हुआ था, दो हज़ार उन्नीस पे हुआ था, रावतभाटा साइड का, ठीक है ना, और नरोरा साइड का भी हुआ था। अपन बात करते हैं बी ए आर सी दो हज़ार अठारह वाले एग्जाम पे प्लांट ऑपरेटर में स्किल टेस्ट हुआ था। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पे दो हज़ार अठारह पे प्लांट ऑपरेटर स्किल टेस्ट यहाँ पे हुआ था, ठीक है ना। अपन बात करते हैं एन पी सी आई एल दो हज़ार उन्नीस पे जो रावतभाटा साइड का एग्जाम हुआ था और दो हज़ार बीस पे जो नरोरा साइड का एग्जाम हुआ था, क्या उसमें स्किल टेस्ट हुआ था? तो इसमें स्किल टेस्ट नहीं हुआ था। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि बी ए आर सी में दो हज़ार अठारह पे जो स्किल टेस्ट हुआ था उस पर क्या क्या हुआ था। दो हज़ार अठारह पे जो बी ए आर सी का स्किल टेस्ट हुआ था तो वहाँ पे क्या क्या हुआ था। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको पहले ही बता देता हूँ, मैं यहाँ पे सिर्फ प्लांट ऑपरेटर की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं स्टिपेंडी ट्रेनिंग कैटेगरी टू के जो I T I base वाले स्टूडेंट हैं ना, तो मैं वहाँ पे इसकी बात यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। वहाँ पे यदि I T I आप ट्रेड से फॉर्म भरे हैं ना तो यहाँ पे आपका स्किल टेस्ट तो होगा ही, ठीक है ना। जिन्होंने I T I trade से फॉर्म भरा है ना तो उनका स्किल टेस्ट यहाँ पे होगा, ठीक है ना। इतना आप सब लोग को याद रखना है। और मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पे स्किल टेस्ट पे क्या क्या पूछेगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, दो हज़ार अठारह पे जो बी ए आर सी का एग्ज़ाम हुआ था स्किल टेस्ट का, तो वहाँ पे आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ।
जैसे कि आपने पीसीएम से फॉर्म भरा है ना, पीसीएम से आपने फॉर्म भरा होगा ट्वेल्थ बेस पे, तो यहाँ पे आपके फिजिक्स केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल पूछे जाते हैं, ठीक है ना। फिजिक्स, यहाँ पे फिजिक्स का एक प्रैक्टिकल होगा और यहाँ पे केमिस्ट्री का भी एक प्रैक्टिकल होगा, यानी कि यहाँ पे दो प्रैक्टिकल होते हैं और इन दोनों प्रैक्टिकल पे आपको अच्छा स्कोर करना पड़ता है। यानी कि आपका यहाँ पे एग्जाम थोड़ा सा कॉपी मिलती है जिस पे आपको यहाँ पे रीडिंग लिखना पड़ता है, ठीक है ना। तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे फिजिक्स और केमिस्ट्री का आपका एक प्रैक्टिकल होगा। और प्रैक्टिकल पे क्या-क्या हो सकता है, जैसे आप फिजिक्स का प्रैक्टिकल दे रहे हैं ना, तो वहाँ पे आपका वर्नियर कैलिपर्स दे सकते हैं, स्क्रू गेज दे सकते हैं, ओम का नियम बता बतलाने को आपको दे सकते हैं। और केमिस्ट्री पे आपको क्या दे सकते हैं, अनुमापन की विधियाँ दे सकते हैं, ठीक है ना। इस तरह से आपको दे देंगे तो आपको वहाँ पे एक एक प्रैक्टिकल को करना पड़ेगा। तो यदि आपने प्लांट ऑपरेटर का फॉर्म भरा है HWB पे, तो वहाँ पे आपने पीसीएम सब्जेक्ट से जब फॉर्म भरे होंगे ना, तो वहाँ पे फिजिक्स और केमिस्ट्री तो होगी ही, तो यहाँ पे फिजिक्स के प्रैक्टिकल हो सकते हैं और यहाँ पे केमिस्ट्री का भी प्रैक्टिकल होगा। कुल मिला के यहाँ पे दो प्रैक्टिकल होते हैं स्किल टेस्ट पे, आप इतना समझ लीजिए, ठीक है ना। मैं यहाँ पे मैं सिर्फ ट्वेल्थ बेस पे बताया हूँ। और यदि आप आईटीआई कैंडिडेट हैं, यहाँ पे मैं आईटीआई कैंडिडेट की बात करता हूँ, तो यदि आप आईटीआई कैंडिडेट हैं ना, तो आप जिस ट्रेड से हैं ना उसी ट्रेड का यहाँ पे एक प्रैक्टिकल होगा, ठीक है। और मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे सिर्फ आपको क्वालिफाई करना पड़ता है, यहाँ पे इसके मार्क्स नहीं जुड़ते हैं स्टेज थ्री के, यहाँ पे सिर्फ आपको क्वालिफाई करना होता है। तो सिर्फ अपना इतना याद रखिए कि यहाँ पे स्टेज थ्री को आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है। और यहाँ पे आपके सिर्फ प्रैक्टिकल होते हैं, आपको एक एक पेज दे देंगे, इसमें आपको रीडिंग लिखना पड़ता है। जैसे आपने फिजिक्स का प्रैक्टिकल किया और यहाँ पे केमिस्ट्री का प्रैक्टिकल दिया किया, तो आपने जो सा प्रैक्टिकल कर रहे हैं ना यहाँ पे, तो उसकी आपको यहाँ पे रीडिंग लिखना पड़ता है और जो भी आंसर आता है तो आपको यहाँ पे सिंपली लिख देना है। इसी तरह से केमिस्ट्री का करना है, ठीक है ना। तो इतना तो आप सभी लोग समझ गए होंगे। और यदि आप आईटीआई कैंडिडेट हैं तो आप मैकेनिकल से फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पे आपका मैकेनिकल का पेपर होगा, ठीक है ना। तो आप किसी भी ट्रेड से फॉर्म भर रहे हैं तो वहाँ का वहाँ पे स्किल टेस्ट उसी ट्रेड का होगा। और अब बात आती होगी कि आपका जो स्किल टेस्ट रहेगा कहाँ पे होगा। जैसे कि दोस्तों आप सभी लोग को पता होगा कि एच डब्ल्यू की जो बी की जो वैकेंसी आई थी कहाँ पे आई, कहाँ से आई थी, कोटा साइड से आई थी। लेकिन दोस्तों कभी कभी क्या होता है, HWB का जो स्किल टेस्ट होता है मुंबई पे बुला लेता है। दोस्तों अब मैं बात करने वाला हूँ आईटीआई कैंडिडेट के लिए। तो दोस्तों यदि आप आईटीआई कैंडिडेट हैं, जैसे कि आपने फीटर से फॉर्म भरा है, इलेक्ट्रिकल से फॉर्म भरा है, तो दोस्तों यहाँ पे आपका स्किल टेस्ट तो कंपलसरी है। यहाँ पे आपका स्किल टेस्ट हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि आईटीआई वाली पोस्ट पे स्किल टेस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे आपका स्किल टेस्ट तो हंड्रेड परसेंट होगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, आपने फिटर से फॉर्म भरा है और यहाँ पे आप इलेक्ट्रिकल से फॉर्म भरे हैं, तो आपको उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड यहाँ पे आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है ना। तो इतना तो आप सभी लोग समझ गए होंगे। अब बात आती है दोस्तों स्किल टेस्ट के लिए कितने कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं प्लांट ऑपरेटर के लिए।
HWB में कितने कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो जैसे यहाँ पे क्या बोला है दोस्तों, वन रेशियो फाइव। जैसे कि अपनी वैकेंसी कितनी आई थी, वैकेंसी आई थी छप्पन वैकेंसी आई थी। तो एक लड़के के साथ यहाँ पे पाँच का रेशियो रहेगा, यानी कि यहाँ पे टोटल कितने कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, यहाँ पे टोटल दो सौ अस्सी कैंडिडेट को स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो स्किल टेस्ट होता है सिर्फ क्वालिफाई पेपर होता है, यहाँ पे आपके कोई मार्क्स नहीं जुड़ते हैं, सिर्फ आपको यहाँ पे सिर्फ क्वालिफाई करना होता है, ठीक है ना। तो इतना तो आप सभी लोग समझ गए होंगे। दोस्तों स्टेज थ्री के बारे में मैं आपको बता दूं, स्टेज थ्री पे आपका स्किल टेस्ट होगा और इसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, ठीक है ना। तो स्टेज थ्री पे क्या क्या होता है, पहले आपका स्किल टेस्ट होता है और इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। तो इतना आप सभी लोग को याद रखना है। क्या क्या होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और आपका यहाँ पे प्रैक्टिकल होते हैं। इतना आप सब लोग समझ गए होंगे। फिर भी आपको किसी भी तरह का डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं यहाँ पे एकदम एक्चुअल बात बताया हूँ जो वहाँ पे होता है। इसके बाद अब बात आती है कि एडवांस टेस्ट का रिजल्ट कब तक आएगा। तो दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया है, लगभग सात दिन के अंदर आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। थोड़ा सा इससे लेट भी हो सकता है और इससे जल्दी भी हो सकता है, तो मैं यहाँ पे एक्सपेक्टेड बता रहा हूँ। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे ही आप एडवांस टेस्ट को क्लियर करेंगे तो उसके लगभग तीन से चार दिन के अंदर आपका स्टेज थ्री का एडमिट कार्ड आ जाएगा। क्या होगा, एडवांस टेस्ट का आपका रिजल्ट जैसे ही आता है ना, तो तीन से चार दिन के अंदर आपका स्टेज थ्री का यानी कि स्किल टेस्ट का एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है ना। तो इतना तो आप सभी लोग समझ गए होंगे। आपका एडमिट कार्ड जो है तो थ्री डेज के अंदर आ जाएगा स्किल टेस्ट के लिए। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, स्टेज थ्री के प्रिपरेशन के लिए आपको लगभग एक से एक हफ्ते का टाइम तो मिलता ही है मिनिमम, ठीक है ना। स्टेज थ्री में आपको कितना टाइम मिलता है, लगभग एक एक हफ्ते का टाइम तो मिलता ही है। दोस्तों यदि आपको स्किल टेस्ट को लेके किसी भी तरह का डाउट है ना, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और दोस्तों आप सभी लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं ना, तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं इस चैनल पे सिर्फ आपके लिए ही वीडियो लाता रहता हूँ, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और इस वीडियो को लाइक कर देना है और इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनके प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक यू.